हनुमान जी के चमतकारों से हम सब बखुबी वाकिफ हैं और कहा भी जाता है कि हनुमान जी को अजर अमर होने का वर्दान मिला है हनुमान जी का चमतकारी रूप मनुष्य के हर संकट को हरने का दम रखता है विद्वान कहते हैं कि एक बार अगर हनुमान जी का नाम ले लिया तो समझो सारा डर खत्म हो गया हनुमान के भक्तों का कोई शत्रू नहीं होता इसलिए वे आज भी धर्ती पर विराजमान है दुनिया भर में महावीर बजरंग बली के कई चमतकारी मंदिर है जहां लोगों की आस्था जुड़ी है उन्ही मंदिरों में से एक ऐसा भी मंदिर है जहां हनुमान जी के भक्तों की मुरादे तो पूरी ही करते हैं बलकि उनके होने का एहसास भी दिलाते हैं जी हां मंदिर में मौजूद मूर्ती प्रसाद खाती है और मूर्ती के आसपास राम नाम की द्वनी भी सुनाई देती हैं यही चमतकार मंदिर में हनुमान जी के होने का संकेत देती है यह मंदिर उत्तेप्रदेश के इतावा से 12 किलोमेटर की दूरी पर थाना सिविल लाइन शेत्र के गाउं रूरा के पास यमुना नदी के निकट पिलूआ महावीर मंदिर है इस मंदिर के आसपास की जिले सहित दूर दूर से भी भक्तों की भीड़ मरती है यहां दर्शन करने आय भक्तों की महावीर जटिल से जटिल रोक ठीक कर देते हैं इस मंदिर में ऐसे हनुमान जी है जो अपने भक्तों की मुरादे तो पूरी करते ही है और साथ ही में मंदिर में मौजूद होने का संकेत भी देते रहते हैं हम सभी को पता है कि हनुमान जी को लड़ू बहुत पसंद है और यहां के भक्तों के मुताबित हनुमान जी लड़ू खाते भी है यही नहीं मूर्ती के मुक से लगतार राम नाम की ध्वनी भी सुनाई देती है और मूर्ती में सांसे चलने का आभास भी होता है खास बात यह है कि यहां विराजमान हनुमान जी के मुक से श्रिया राम की ध्वनी निकलती है वहीं भक्तो द्वारा चड़ाये गए लड्डू को भी खाते हैं और दूद भी पीते हैं अब आपको बताएंगे कि आकिर इस चमतकारी मंदिर का इतिहास क्या है अगर इस मंदिर के इतिहास पर नजर डाले तो करीब 300 साल पहले ही या शेतर प्रतापनेर के राजा हुक्मचंदर प्रताप सिंग्ह चौहान के अधिन था उनको श्रीहन्मान जी ने अपने प्रतिमा यहां होने का स्वपने दिया था इसके तहेत राजा हुक्म चंद्रों इस स्थान पर आये और प्रतिमा को उठाने का प्रयास किया पर वो उठा ही नहीं सके इस पर उन्होंने विदिविधान से इस स्थान पर प्रतिमा की स्थापना करा कर मंदिर का निर्मांड कराया दक्षिन मुखी लेटी हुई हनुमान जी की स्प्रतिमा के मुख तक हर समय पानी नजर आता है चाहे जितना प्रशाद एक साथ मुँ में डाला जाए सब कुछ उनके अंदर समा जाता है अभी तक कोई भक्त उनके उदर को नहीं भर सका है और न यह पता चला है कि आखिर प्रसाद जाता कहा है यहां के मान्यता है कि मंदिर में स्थापित हनुमान जी की मुर्ती प्रसाद खाती है इसके अलावा मूर्ती के मुख से लगतार राम नाम की ध्वनी तो सुनाई देती ही है साथ में सांसे चलने का भ्याभास होता है लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि यहां पे कई तरीके के शोध किये गए कई वैज्यानी किस मंदिर में आए लेकिन आज तक पता नहीं चल सका कि आखिर हनुमान जी जो खाते हैं वो जाता कहा है ना ही हनुमान जी के मुख का पानी कम होता है और ना ही यह अभी तक पता चल सका है कि हनुमान जी को चड़ाये गया भोग कहा जाता है इसलिए हर तरीके से ये मंदिर चमतकारी माना जाता है